आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं, क्यों बढ़ रहे हैं आज हम इस लेक्चर में जानेंगे। हम कुछ रीजंस की बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि second wave इतनी ज्यादा खतरनाक है। देखिए, आपको बता दूं कि second wave बहुत खतरनाक है, केस फैटेलिटी रेशियो कम है, ये अच्छी बात है। मैंने एक वीडियो अभी बनाया है कि कोरोना खत्म कब होगा, I hope आपने उसको देखा होगा, इसमें भी मैं बता दूंगा। घर के बगल में थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो हो सकता है आपको आवाज आए, कॉम्प्रोमाइज कर लीजिएगा। तो चैनल है, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, मेरे ख्याल में एक सेकंड लगेगा। हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है जब आप सब्सक्राइब करते हो, ग्रोथ अच्छी होती है और ऐसे ही परिवार को आगे बढ़ाते रहो। इंस्टा पे मुझे फॉलो करो, मुझे यहाँ पे सवाल पूछो, मुझसे जुड़ सकते हो। साढ़े सोलह हजार है मेरे टेलीग्राम पे सब्सक्राइबर, तो आप यही ज्वाइन करिएगा क्योंकि ये ऑफिशियल है। देखो आ, क्या है, हम कुछ पॉइंट्स देखते हैं। सबसे पहले तो प्रोटोकॉल्स की धज्जियां उड़ रही है। हमने देखा कि आ, कुंभ मेला लगाया गया, ठीक है कुंभ मेला लगाया गया, बट मेरे ख्याल में ऐसी सिचुएशन पे कुंभ मेला नहीं लगाना चाहिए था। साठ से ज्यादा साधु संक्रमित हो गए वहां पे। चुनाव की जो रैलीज हुई, पब्लिक के लिए तो इन्होंने बहुत कुछ बोला, खुद इन्होंने प्रोटोकॉल फॉलो नहीं किया। जितने भी नेता हैं आपको रैली में मास्क पहनते हुए नहीं दिखेंगे। ये तीसरी चीज, लोग भी थोड़ा सा कैजुअल हो गए। ईद का समय है, होली का समय था, त्योहारों का समय, लोगों ने भी खूब भीड़ जमाई। केसेस कम आए तो लोगों को लगा कोरोना खत्म हो गया है। बार बार यह बोला जा रहा था कि आपको प्रोटोकॉल फॉलो करनी है, कुछ नहीं। मैं खुद देखा हूं दोस्तों, अपनी आंखों से देखा हूं। मैं लखनऊ में रहता हूं दोस्तों, लखनऊ में जब मैं बाहर जाता था कोई मास्क नहीं पहनता था। ज्यादातर लोग, मतलब कोई नहीं, ज्यादातर लोग जो मास्क पहनते भी थे वो कहीं नाक के नीचे और बहुत ही क्लोज प्रॉक्सिमिटी में खड़े होते थे। और ये तब है जब कोरोना खत्म नहीं हुआ, दस से पंद्रह हजार केसेस भी दोस्तों बहुत है। लखनऊ में कम आ रहे थे, अब देखिए लखनऊ की बैंड बजी पड़ी है, पांच से छह हजार डेली केसेस आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश, लखनऊ को बोला नया वुहान है, और ये बोला गया लखनऊ को, और उत्तर प्रदेश में बहुत केसेस आ रहे हैं, तीस हजार से ज्यादा केसेस। हालांकि यह जरूर बोला है कि लखनऊ की जो पीक है ये अप्रैल एंड तक खत्म हो जाएगी। तो पहली बात तो यह है कि covid-19 की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं किया गया, एक यह भी सच है। दूसरा दूसरा खतरनाक पहलू है म्यूटेशन। देखिए प्रोटोकॉल तो एक तो यह भी था ना कि वैक्सीन हो रहा था, वैक्सीनेशन हो रहा था, तो लोगों को लग रहा था कि चलो वैक्सीन लग गई है, वैक्सीनेशन शुरू हो गया, तो वैक्सीन लगाने के बाद ही हमको कोरोना नहीं होगा। देखो वैक्सीन लगाने के बाद भी लोगों को कोरोना होगा, क्यों होगा उसका रीजन बताता हूं। वैक्सीन की जब दूसरी डोज लगेगी उससे दूसरे या तीसरे हफ्ते बाद से आपके एंटीबॉडीज बनना शुरू होंगी। तब तक आपको अपना ख्याल रखना है, नहीं रखोगे तो होगा, वायरस चपेट में लेगा। वैक्सीन लगने के बाद मतलब एक डेढ़ से दो महीने आपको वेट करना है।
दूसरा और सबसे स्ट्रांग रीजन है म्यूटेशन। अब तो भारत में ट्रिपल म्यूटेंट आ गया, ट्रिपल वेरिएंट आ गया, ये कोरोना म्यूटेट कर गया है। देखिए मेरे कुछ दोस्त हैं, कुछ नहीं एक है एक्चुअली, उनको कोरोना हो गया तो दोबारा से कोरोना हो गया उसे। अभी तीन चार महीने पहले उसको कोविड हुआ था, फिर से कोविड हो गया, क्योंकि नया म्यूटेशन। अब यही होगा ना कि जो नया स्ट्रेन है, अलग अलग स्ट्रेन्स होते हैं, यही पॉसिबल रीजन हो सकता है। न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज कम हो गई, ये भी पॉसिबल रीजन हो सकता है, क्योंकि भाई एक बार आपको कोरोना हो गया तो नेचुरल कोई भी वायरस आपको अटैक करेगा तो उसके बाद नेचुरल इम्यूनिटी आ जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि होता नहीं, होता है, लेकिन कम केसेस देखे गए हैं। तो जो नया वेरिएंट है जिसको बी वन सिक्स वन सेवन बोला जा रहा है, इंडिया में इसको डिटेक्ट किया गया। दो mutation E four eight four Q, L four five two R, दोनों को मिलके ये नया बी वन सिक्स वन सेवन बना है। तो ये जो म्यूटेशन है, जो वेरिएंट नए नए घूम रहे हैं, बहुत बड़ा रीजन है। इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी ज्यादा है, हालांकि फर्टिलिटी कम हो रही है। तीसरी चीज है एयरबॉर्न। देखिए बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि ये एयरबॉर्न हो चुका है। अ, यहां पे एक्सपर्ट्स का, डॉक्टर्स का यह कहना है कि वायरस जो है वो एयर से, हवा से फैलता है। देखिए हवा से फैलने का मतलब ये नहीं कि हवा में है, हवा में नहीं है। जैसे मान लो कि कोई इंफेक्टेड रीजन है, कोई कंटेनमेंट जोन है, ओपन स्पेस में इसकी पॉसिबिलिटी कम रहती है। ओपन स्पेस पे पॉसिबिलिटी कम इसलिए है क्योंकि दोस्तों वो ओपन है, क्लोज्ड में सर्कुलेट होगा ना वायरस, क्लोज में सर्कुलेट होगा, क्लोज्ड स्पेस। अमेरिका में डिटेक्ट किया गया कि एक इंसान ने, एक म्यूजिक प्रोग्राम था, एक इंसान ने तिरपन लोगों को इंफेक्ट कर दिया, क्लोज्ड स्पेस, और स्पेशली जहां पे एसी लगा हो, ऐसा कई बार हॉस्पिटल्स में हमको देखने को मिला है। तो दोस्तों एयरबॉर्न है, लेकिन एयरबॉर्न होने का मतलब ये नहीं है कि ये हवा में ही रहेगा। एयरबॉर्न होने का मतलब ये है कि ये थोड़े समय तक हवा में रहेगा, दो से तीन घंटे, और क्लोज्ड एरिया में बीस फीट तक ये फैल सकता है। अब कैसे बच सकते हैं? ओपन एरिया में नहीं होता, वेंटिलेशन अच्छा है तो नहीं होता, तब कंट्रोल हो सकता है। जो कंटेनमेंट जोन है वहां पे हो सकता है एयरबॉर्न में, एयर में रहे, लेकिन अगेन वो क्लोज्ड एरिया में रहेगा। घर में किसी को, इसीलिए इंडोर में ज्यादा फैल रहा है, जो घर के अंदर है उनको ज्यादा हो रहा है क्योंकि वो क्लोज्ड एरिया है, वो भी दो से तीन घंटे तक सस्पेंडेड रहेगा। अगर आप मास्क पहन रहे हैं, क्या करें, मास्क पहनिए। मास्क अगर आप पहन रहे हैं अस्सी से नब्बे परसेंट आप वैसे ही सेफ हो गए, और अगर दूसरा पर्सन मास्क पहन रहा है तो निन्यानवे परसेंट सेफ हो गए। ओके, फिर उसके बाद जो इवेंट्स हुए हैं, वही जैसा कि मैंने बताया कि रैलीज हुई हैं और त्योहारों का सीजन चला, तो लोगों ने, देखिए जब भी त्योहार आते हैं, कुछ भी ऐसा बहुत बड़ा इवेंट होता है तो वहां पे फिर केसेस देखे थे हमने, ठीक है, केसेस एकदम से बढ़ते हैं।
तो इट इज एक्सट्रीमली डेंजरस. और देखिए लार्ज गैदरिंग्स भी हुई हैं बहुत ज्यादा, शादियों का माहौल था, सारे लगभग लगभग आ, सारी जो रिस्ट्रिक्शंस थी वो हटा ली गई थी। इनफैक्ट थिएटर्स भी पूरी तरीके से खोल दिए गए थे। तो इसीलिए इट बिकेम एक्सट्रीमली डेंजरस. फिर उसके बाद पॉलिटिकल गैदरिंग्स, रिलीजियस गैदरिंग्स ने चीजों को और खतरनाक बना दिया। लोगों को पता ही नहीं था कि इनको कोरोना है, एसिम्टोमेटिक इनके सिम्टम्स थे, मतलब एसिम्टोमेटिक केसेस थे, सिम्टम्स ही नहीं थे, और ये कोरोना घर पे लेके आ गए और लोगों को इन्फेक्ट किया। दे बिकेम सुपर स्प्रेडर्स। ये एक बहुत बड़ा रीजन है। फिर उसके बाद दोस्तों देखिए, भारत के पांच से छह राज्य जो हैं वो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। 78% केसेस तो यहीं से आ रहे हैं, जिसमें से महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा केसेस आ रहे हैं, आधे से ज्यादा। उसके बाद यूपी, राजस्थान, दिल्ली, छत्तीसगढ़, इन सब जगह पे केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं। बाकी जगहों पे इतने केसेस नहीं आ रहे। तो 78% केसेस जो भारत में आप इतने सारे केसेस देख रहे हैं, इसमें से 78% केसेस इन छह स्टेट्स में हैं। केरल, केरल भी, केरल में भी बहुत ज्यादा आ रहे हैं ये। तो ये चीज है। हर्षवर्धन, आपने सीधी बात पे हर्षवर्धन का इंटरव्यू देखा कि नहीं? जरूर देखिएगा। उन्होंने भी इसमें बोला है कि जो लोकल बॉडी इलेक्शंस हुए, ग्रैंड वेडिंग्स हुए, फार्मर प्रोटेस्ट, यहां से भी दिक्कतें आई हैं, यहां से भी केसेस बहुत ज्यादा आए हैं। उसके बाद टेस्टिंग, देखिए टेस्टिंग भी हमने बढ़ाई है और बहुत तेजी से बढ़ाई है। टेस्टिंग भी हम ज्यादा कर रहे हैं जिससे केसेस ज्यादा डिटेक्ट हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों मेरा मानना यह है कि इसमें म्यूटेशन सबसे बड़ा है, ठीक है, और जो अभी इवेंट्स हुए हैं और जो प्रोटोकॉल्स नहीं फॉलो हुई है, फर्स्ट पे तो म्यूटेशन है, जो नया वेरिएंट है तबाही मचाए हुए है, इसकी वजह से केसेस बहुत ज्यादा आ रहे हैं क्योंकि ट्रांसमिसिबल ज्यादा है, इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी ज्यादा है, और प्रोटोकॉल्स को भी ध्यान से फॉलो करना पड़ेगा। वैक्सीनेशन प्रोग्राम हमारा ऑलरेडी चल ही रहा है, लेकिन वैक्सीन, मेरे जीजा जी को वैक्सीन लगी दोस्तों, वो कोविड पॉजिटिव हो गए। तो वैक्सीन के बाद भी आपको कुछ समय तक वेट करना है। कुछ लोग एहतियात बरत रहे, उसके बावजूद उनको कोरोना हो जा रहा है। तो बेस्ट यही होगा कि जब तक सिचुएशन कंट्रोल में ना आए, अच्छा सिचुएशन कब तक कंट्रोल में आएगी, कब ये खत्म होगा? एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि जून तक सिचुएशन कंट्रोल में आ जाएगी। पीक जो है वो अभी चल रही है और अभी 20 अप्रैल के बाद ही जो सुपर मॉडल बनाया है, 20 अप्रैल के बाद कोरोना कम होगा, मतलब अब से, और मई तक और कम होगा। सिचुएशन कंट्रोल का मतलब है केसेस कम आने लगेंगे। तो इसीलिए भैया जितना हो सके घर में रहो। वैसे भी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है और स्टेट्स ने लॉकडाउन भी लगाया है, यूपी में लगना था लेकिन लगाया नहीं योगी आदित्यनाथ ने। तो थोड़ा सा ध्यान रखो, प्रोटोकॉल्स को फॉलो करो। ये कुछ एक डेढ़ दो महीने की बात है, फॉलो तो उसके बाद भी करना है, ऐसा नहीं है उसके बाद, लेकिन अभी बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करो और बचे रहो क्योंकि लगभग हर कोई बीमार पड़ रहा है।
I hope ये रीजंस आपको समझ में आए होंगे। इसके बावजूद अगर कोई और रीजन आपको लगता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Siddhant Agnihotri signing off.